हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्मदिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज का पंचांग 12 मई सन 2020, दिन मंगलवार, कृष्ण पक्ष, ज्येष्ठ मास, संवत 2077, तिथि पंचमी, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, राहु काल तीन से साढ़े चार, दिशाशूल उत्तर दिशा। आज हम कुछ बहुत ही विशेष बात आपसे करने वाले हैं कि प्रातःकाल जब हम उठते हैं तो उठते सारे ही हमें क्या विशेष कर्म करना चाहिए। उठते सारे बिस्तर पर बैठे बैठे हमें क्या ऐसा करना चाहिए जिससे हम अपने जीवन में और दिव्यता ला सकते हैं, जिससे हम अपने जीवन को और वैभवशाली बना सकते हैं। हर व्यक्ति रात को चिंताएं लेकर के सोता है, करीब करीब। बहुत कम ऐसे लोग हैं जिनके मन में कोई ना कोई सवाल जवाब नहीं चलते, जिनके मन में किसी बात को लेकर के कोई चिंता नहीं होती। नहीं तो सबके मन में कुछ ना कुछ चिंताएं रहती रहती हैं। चिंता लेकर के सोते हैं और चिंता लेकर के ऐसे बहुत लोग हैं कि आँख खुलती है, चिंतन में ही आँख खुलती है, चिंता में ही आँख खुलती है। दुख परेशानी किसी न किसी रूप में सबको लगी रहती है। कोई धन से दुखी, कोई तन से दुखी, कोई मन से दुखी, थोड़े थोड़े सब दुखी। किसी न किसी रूप में ये दुख हमारे आड़े आते ही रहते हैं। हम अपने दुखों को दूर करने का हर तरह से प्रयास करते हैं। व्यापारी अपने व्यापार को अच्छा करता है, जॉब में जो है वो अपनी जॉब के हिसाब से अपने प्रमोशन आदि के लिए आगे बढ़ता है। हर व्यक्ति कोई किसी भी क्षेत्र में है वो अपने उस क्षेत्र को संवारने का भरसक प्रयास करता है, अगर उसके जीवन में आगे बढ़ने की ललक है। ऐसे भी बहुत लोग हैं जो ये सोच लेते हैं अरे जो होगा होगा, जो होना होगा वो हो जाएगा, जो भाग्य में होगा वो हो जाएगा। तो ये हुआ एक फैटालिस्ट, एक भाग्यवादी बात। लेकिन हम भाग्य के सहारे हमेशा नहीं बैठ सकते। श्रीमद् भागवत गीता में भगवान श्री कृष्ण कृष्ण जी ने कर्म की परिभाषा समझाई है। कर्म हमें करना ही पड़ेगा, हर समय हम भाग्य का रोना नहीं रो सकते। तो आइए दर्शकों, ऐसी कुछ चीज़ें होती हैं, ऐसे कुछ कर्म होते हैं जो जीवन में यदि उन पर थोड़ा सा ध्यान दिया जाए, बातें भले ही छोटी छोटी हों, भले आपकी सुनी सुनाई हो, लेकिन अगर उन चीज़ों को सही तरीके से अपने जीवन में उतारा जाए तो कहीं ना कहीं आप शांति का अनुभव या अपने जीवन में विकास का अनुभव अवश्य करोगे। कोई व्यक्ति किसी शक्ति से जुड़ा है, कोई व्यक्ति किसी इष्ट मंत्र से जुड़ा है, आप किसी भी धर्म से हैं, आप किसी भी संप्रदाय से हैं, लेकिन हर व्यक्ति कहीं ना कहीं किसी से जुड़ा हुआ है। अब देखो, सुबह सुबह जब भी आप उठते हैं, अब किसी की रूटीन कितने बजे उठने का है, किसी का कितने बजे उठने का है, मैं सभी के हिसाब की बात कर लेता हूँ। जैसे ही आपकी सुबह सुबह आँख खुले तो आँख खुलते सार ही आपकी पहली दृष्टि किसी शुभ चीज़ के ऊपर जानी चाहिए, या आपकी पहली दृष्टि किसी शुभ चित्र के ऊपर जानी चाहिए, या आपकी पहली शुभ दृष्टि जो आपके इष्ट हैं, जिनकी आप पूजा पाठ करते हैं या जिन्हें आप मानते हैं, जिन्हें फॉलो करते हैं, तो आपकी पहली आईक्यू, पहला जो सबसे पहली एक ग्लिम्प्स है, सबसे पहली जो एक झलक है, वो आपकी उस स्थान पर जानी चाहिए। और नहीं तो यदि हम सनातन धर्म के हिसाब से बात करें तो आप जिस रूम में सोते हैं या कहीं भी दूर दराज एक गौ माता का चित्र लगाया जाए, जैसे ही आप उठें तुरंत आपकी निगाह गौ माता के चित्र पर जाए। देखो, अक्सर आप कह नहीं देते कि भाई आज मेरा दिन बड़ा ख़राब हो गया, मैंने आज किसका मुंह देखा था, मैंने आज किससे बात की थी, कैसा ऐसा कोई पैसा घर में आ गया, मेरी दुकान में ऐसी कोई चीज़ आ गई। बहुत लोग ऐसे इस टाइप की बातें करते पाए जाते हैं। तो कहने का मेरा मतलब कि सबसे पहली दृष्टि आपकी गौ माता के चित्र पर हो या आपके अपने इष्ट पर हो, और इसी के साथ साथ या किसी हरी भरी प्लांट के ऊपर हो। घर में बहुत लोग पौधे रखते ही रखते हैं, तो हरा भरा कोई भी प्लांट हो उसके ऊपर आपकी सबसे पहली निगाह जानी चाहिए। अब एक बात और सुने, घर में कन्याएं हैं, सभी के हैं, सबसे पहली निगाह कन्या के ऊपर जाना भी बहुत शुभ होता है। कन्या शक्ति स्वरूपा है, कन्या देवी स्वरूपा है, कन्या वरदान स्वरूपा है, तो कन्या के ऊपर निगाह जाना भी बड़ा शुभ होता है। आगे बढ़ें। अब बहुत लोग कहेंगे साहब हम चित्र नहीं लगा सकते, या हमारे कोई इष्ट नहीं है, या हम ऐसी व्यवस्था नहीं कर सकते। तो ऐसी अवस्था में जैसे पहले आपकी आँख खुली, आप सो के उठे, उठते ही आपने आँख तो खोली, लेकिन वो आँख शून्य में रहे, या तो आकाश की तरफ हो, शून्य में रहे, ऊपर चाहे भले ही फैन चल रहा है या जो भी है, रूफ दिख रही है, शून्य में जाए, किसी चीज़ पर ऐसी दृष्टि ना पड़े। और फिर तुरंत आंखें बंद करके आप अपने इष्ट का चित्र अपने सामने लाएं। चाहे आपके इष्ट हैं, चाहे जिन्हें भी आप भजते हैं, भजती हैं, जो आपके गुरु हैं, गौ माता हैं, तुलसी का पेड़ है या कन्या का चित्र है, मतलब कन्या है घर में, और बाई the वे कन्या कई बार दूर दराज होती है पढ़ने के लिए, या कन्या की शादी हो गई है, तो आप जैसे ही आपकी आँख खुले, आँख तुरंत बंद करके वो आकृति, वो चित्र अपने सामने ऐसे ले आए जैसे सामने ही कोई प्रतिबिंब दिख रहा हो। ये बड़ा शुभ होता है। इसके बाद अपनी दोनों हथेलियों को देखें, ये तो अनेकों बार मैंने बताया है, दोनों हथेलियों को देखें और हथेलियों को आपस में रगड़ें। अगर मंत्र आता है कराग्रे वस्ते लक्ष्मी कर मध्य सरस्वती कर मूले स्थित विष्णु प्रभाते कुरु दर्शनम, ऐसा नहीं आता ना सही, अपनी दोनों हाथ की रेखाओं को देखें। क्यों? कर्म प्रधान है। इन हाथों से हम नाना भांति के कर्म करते हैं, अच्छे कर्म करते हैं। तो अपनी हथेली की लकीरों को देखें और उसके बाद अपने चेहरे पर वो हाथ मलें और जैसे ही बिस्तर से आप पांव उठाएं, तो यदि आपको स्वर का ज्ञान है, सूर्य स्वर और चंद्र स्वर, हमारे दो स्वर होते हैं, नाक से जो दो स्वर चलते हैं, सांस प्रवास हम लेते हैं, तो हमारा जो दाहिना नथुना है, राइट साइड, वो होता है सूर्य स्वर, लेफ्ट साइड इसको कहते हैं चंद्र स्वर। आया समझ में? राइट सूर्य स्वर और लेफ्ट जो होता है वो चंद्र स्वर होता है। तो वैसे तो सूर्य स्वर में उठना बड़ा अच्छा होता है, लेकिन कोई बात नहीं, आपका जो स्वर चल रहा हो वो पांव धरती पर पहले रखा जाए और पृथ्वी को तीन बार नमन किया जाए। यदि ये क्रिया आप प्रतिदिन जीवन में अप्लाई करते हैं तो आप देख लेना आपके और कर्म भी बहुत अच्छे अच्छे होने लगेंगे। भाई कहते हैं ना कि कोई भी चीज़ कहीं से स्टार्ट तो होती है। हमारा प्रातःकाल जो प्रारंभ होता है, अब वो बात अलग है कि किन्हीं की नाइट ड्यूटी रहती है, वो बेचारे थोड़ा लेट उठते हैं, तो लेट ही सही, आप जितने बजे भी उठते हैं, उठती हैं, आप उसी हिसाब से इस प्रक्रिया को अमल में लाएं। अब स्वर आपको कैसे पता लगे कि मेरा सूर्य स्वर चल, चल रहा है या मेरा चंद्र स्वर चल रहा है, कैसे आपको पता लगे? बहुत आसान मेथड है।
अपनी मुट्ठी बंद कर लें और नाक के पास लेके जाएं। आप जब फूंक आपकी निकलेगी, हवा निकलेगी नाक से, तो जिस नथुने से हवा पूर्ण रूपेण भारी भारी बाहर आ रही हो वो आपका स्वर चल रहा है। आगे समझ में? बहुत इजी है। और स्वर चेंज भी किया जा सकता है, इसकी भी एक विधि है, एपिसोड बड़ा हो जाएगा, वो कभी बाद में बताऊंगा। फिलहाल जो स्वर चल रहा हो उस स्वर वाले पैर को ही ज़मीन पर रखें। और यदि ये स्वर का आपको प्रोसीजर समझ में ना आया हो चंद्र और सूर्य का, तो नहीं तो फिर जहाँ तक मैंने बताया हथेली आदि को देखने के बाद, चेहरे पर मलने के बाद राइट पाँव ज़मीन पर रखें और तीन बार पृथ्वी माता को नमन करें और उठ जाएं। फिर जो भी आपका कार्य है, नहाना धोना, जो भी आपको करना है वो आप करें। आप इस प्रोसीजर को थोड़ा-थोड़ा करना शुरू करिए। और रात को जब आप सोते हैं, रात को जब आप सोते हैं तो जिस शक्ति को आप मानते हैं, जिस पावर को आप मानते हैं, तो रात को सोते समय भी कुछ बहुत बढ़िया नियम होते हैं, अभी बताऊंगा, लेकिन समय हो चला ध्यानमाला का। आइए जुड़ते हैं आज की ध्यानमाला में बाबा हनुमान जी से।
ॐ अतुलितबलधामं हेमशैलावदेयं धनुजवनकृशानु ज्ञानिनामग्रगण्यं सकलगुणनिधानं वानराणामधीशं रघुपतिप्रियभक्तं वातजातं नमामि। मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं बुद्धिमतां वरिष्ठं वातात्मजं वानरयूथमुख्यं श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। श्रीरामदूतं शरणं प्रपद्ये। रामाय रामभद्राय रामचंद्राय वेदसे श्रीरघुनाथनाथाय सीताया पतये नमः। श्री हनुमंताय नमः।
कवच बना लें, ध्यान करें, बाबा जी का आशीर्वाद हम सबके ऊपर बरस रहा है।
ओम बोलते हुए नेत्र खोलें। तो जब हम रात में सोएं तो हालांकि चिंता आतुर मन रहता है, तो रात में हमेशा ये प्रयास करना चाहिए कि थोड़ा सा तनाव मुक्त अपने मन को करें, चिंताओं से मुक्त अपने मन को करें। बहुत लोग नींद की गोली लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें लेते हैं, लेकिन गहरा सांस चार पांच अंदर, चार पांच बार अंदर भरें और शरीर को बिल्कुल शिथिल छोड़ दें, बिल्कुल ढीला छोड़ दें। और ढीला छोड़ने के साथ साथ किसी भी मंत्र का पाठ मन ही मन, मानसिक जप करते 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 सोने का प्रयास करें। शास्त्र कहता है यदि मंत्र करते करते नींद आ जाए और सुबह जैसे ही आंख खुले उस वक्त उस मंत्र को फिर दोहराने लग जाइए तो पूरी रात मंत्र जपना माना जाता है। अब कई बार हम मालाएं गिनते हैं ना कि आज हमने जाप किया, हमारी पंद्रह माला हो गई, आज मैंने गायत्री की पांच माला की, आज मैंने गणपति की दस माला की, आज जो भी जिस धर्म से आप जुड़े, आज मैंने अपने इस, इस, इस हिसाब से मैंने इतना जप किया, इतना तप किया। तो रात में यदि सोते सोते किसी मंत्र को आप पढ़ते हैं और वो मंत्र ऐसे ही रहे रात भर, तो ये समझ लो आपका नियम और बढ़ जाता, आपको जप की संख्या का लाभ अधिक मिलने लगता है। समझ गए आप? और दूसरी बात, गुरुदेव ने भी कहा है, ऋषियों ने भी कहा है कि रात को जब हम सोएं तो ये भी तो कोई भगवान की इच्छा है कि हमें सुबह देखने को मिलती है। ऐसे बहुत लोग हैं कि रात को सोते हैं, वो रात बीतती नहीं, सुबह आती नहीं, सुबह का उजियारा दिखता ही नहीं, उदयमान सूर्य दिखते ही नहीं। बहुत लोग संसार से जुदा हो जाते हैं। हर सांस पर अधिकार है, समझे? आज सांस है, अब आ रही है, अगली सांस आए ना आए। तो इसलिए भगवान का एक बहुत बड़ा शुक्रिया है कि उन्होंने हमें जीवन दिया है, हमें सांसें दी हैं। तो भगवान का हमेशा शुक्रिया अदा करना चाहिए। और हमसे दिन में क्या गलतियाँ हुई हैं, हमने किसी को सताया तो नहीं, परेशान तो नहीं किया, किसी का मन तो नहीं दुखाया। अपने आप में एक अध्ययन रात्रि में ज़रूर अपने दिल की डायरी में नोट कर लेना चाहिए कि भाई अब ऐसा हो गया, लेकिन आगे से हम ऐसा नहीं करेंगे। देखो, गुणी व्यक्ति के लिए बहुत सारी बातें हैं सोचने के लिए, करने के लिए, और जो अपने गुण को विकसित नहीं करना चाहता, बस जीवन को एक ढर्रे पर ही जीना चाहता है, तो उसके लिए तो सारी बातें कई बार फिजूल की लगने लगती है। आशा करता हूँ आज के इस विशेषांक से कुछ न कुछ आपको ज़रूर प्राप्त होगा। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम करते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है। मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु माता पिता और भगवान, ये तीन चीज़ को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की ज़रूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिलें प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।